Hello friends, INVESTFOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, थंबनेल में आपने देख लिया ऑलरेडी, फिर भी बताना चाहता हूँ कि बर्बाद होने के STOCK MARKET में, शेयर बाजार में बर्बाद होने के छह आसान तरीके। मतलब एक ऐसा लग, it's like it seems like कि हम कोई अच्छी बात कर रहे हैं, बट हम अच्छी बात नहीं कर रहे, हम वो बात कर रहे हैं जो कि आपको इन्वेस्टर्स को बचा के रखेगा। हम वो चीज बताना जा रहे हैं कि आप इन तरीकों को अपनाओगे तो आप जल्दी बर्बाद हो जाओगे, बट अगर आप इन तरीकों को नहीं अपनाओगे तो आप अच्छे से आबाद हो जाओगे, आप शेयर बाजार के किंग बन जाओगे। ऐसी हम पाँच से छह बात, छह बातों के रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूंगा INVESTFOREVER जो हमारा चैनल है, आपका चैनल है, इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि इस तरीके की वीडियो डेली बेसिस में मिलती रहे। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितनी वीडियोस देखा करें लाइक डेफिनेटली कर दिया करें, ये रिक्वेस्ट है। और यहाँ पर दो वीडियो आज की डेट में ऑलरेडी आ चुकी है, जाके देखिए, नॉलेज मिलेगी, सीखने का मौका मिलेगा। हमारे यहाँ पर सिखाया जाता है, सीखने के लिए कोई पैसा, कोई ज्वाइन बटन नहीं है, सिंपली आपको वीडियोज देखनी है और वीडियोज देख के शेयर भी करनी है, लाइक करना है। तो आइए वीडियो में देखिए, <clears throat> मार्केट में कुछ चीजें ऐसे पॉइंट्स हैं जिसे हमेशा याद रखना चाहिए। अगर आप मार्केट में कुछ ये चीजें याद नहीं रखेंगे ना, तो आप मार्केट से बार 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 यहाँ पर एग्जिट केवल लॉस ही कराएंगे और कुछ नहीं कराएंगे। तो मार्केट में लॉस ना हो या फिर आप बर्बादी से बचे या फिर बर्बाद होना है तो आसान तरीके ये आपको है। आपके पास ज्यादा पैसा है तो आप इस इन चीजों को फॉलो करिए, बर्बाद हो जाओगे, और इन चीजों को अगर नहीं फॉलो करोगे तो आबाद हो जाओगे। तो यहाँ पर आपको कुछ चीजें मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो कि आपको यहाँ पर लाइव मतलब एग्जांपल देके आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से यहाँ पर पैसा यहाँ पर कमा सकते हैं। देखिए, सबसे पहले स्टॉप लॉस। स्टॉप लॉस यहाँ पर पता ही है आपको स्टॉप लॉस होता क्या है। ओके, आप सब लोग जानते ही है कि स्टॉप लॉस होता क्या है, कि आप अपने लॉस को बचाने के लिए स्टॉप लॉस लगाते हो। ओके, कि ज्यादा लॉस ना हो, हमें हमने दस रुपए की कोई चीज खरीदी है तो नौ से नीचे ना जाए। तो मतलब आपको सब मोस्टली लोग क्या कहते हैं, आपको एक राय देते हुए नजर आते हैं कि स्टॉप लॉस लगाइए, स्टॉप लॉस लगाइए, स्टॉप लॉस लगाइए, स्टॉप लॉस मत, बिल्कुल मत भूलिए, स्टॉप लॉस बिल्कुल मत भूलिए। देखिए, आप हो रिटेल इन्वेस्टर्स, आप यहाँ पर मार्केट में आए हो पैसा कमाने के लिए, और मार्केट में पैसा तब बनता है जब स्टॉप लॉस नहीं लगाते। मैं आपको कह रहा हूँ कि स्टॉप लॉस मत लगाइए। ओके, हम कोई ट्रेडर्स नहीं है, ओके, हम हैं इन्वेस्टर्स। हम स्विंग ट्रेडिंग करते हैं जो कि एक इन्वेस्टिंग का पार्ट है। ओके, हम इन्वेस्ट लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग करती है जो कि इन्वेस्टिंग है। अगर आप स्टॉप लॉस लगाते रहेंगे तो देखिए, एक न्यू एक शख्स होता है ऑपरेटर। ऑपरेटर के बारे में आप सभी जानते ही हैं, मार्केट में बहुत ज़्यादा हैवीली एक्टिवेट रहते हैं, हर एक स्टॉक्स में एक्टिवेट रहते हैं। उनको, उनका बस काम ही रहता है कि रिटेल इन्वेस्टर्स जो हम जैसे लोग होते हैं उनकी जेब में को, जेब में से पैसा निकालना और अपनी जेबों को भरना। तो इस चीज़ को याद रखना, ऑपरेटर नाम के जो शख्स होते हैं ना, वो वहाँ वार करते हैं जहाँ पर क्या कहते हैं रिटेल इन्वेस्टर सबसे ज्यादा काम करते हुए नजर आते हैं। अब स्टॉप लॉस क्यों नहीं लगवाना? अब मान के चलिए आपके पास 1 लाख रुपए है और 1 लाख रुपए आप मार्केट में लगाते हैं, <clears throat> आपने 10 स्टॉक खरीदे दस दस हजार रुपए के और आपने स्टॉप लॉस लगा दिया। ओके, आपने एक, एक, एक दो, दस स्टॉक खरीदे दस दस हजार रुपए के एक एक स्टॉक से, अलग अलग स्टॉक से, और आपने स्टॉप लॉस लगा दिया नाइन्टी फाइव हंड्रेड रुपीज का। तो यहाँ पर जो स्टॉप लॉस होते हैं ना, तो स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं? सबसे पहले तो यहाँ पर कोई भी स्टॉक्स लीजिए तो यहाँ पर स्टॉप लॉस किस बेसिस पे लगाते हैं? स्टॉप लॉस लगाते हैं on the basis of pivots points. यहाँ पर कोई भी, यहाँ पर ट्रेडर्स भी होते हैं ना जो बड़े बड़े, वो भी किस बेस पे यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाते हैं, क्यों यहाँ पर दिखा बताते हैं कि ये ब्रेकआउट पॉइंट्स आ गया, क्योंकि यहाँ पर जो प्रीवियस जो चीजें होती है वो वहाँ से चीजें निकलने वाली होती है, इसलिए वो उनका ब्रेकआउट वाला पॉइंट हो जाता है। और ब्रेकडाउन वाला पॉइंट क्यों हो जाता है कि हाँ यहाँ पर से जो ये ये चीजें है, यहाँ पर ये एक पाइवट्स पॉइंट हो गया, एक ये पाइवट्स पॉइंट हो गया, एक ये नीचे पाइवट पॉइंट हो गया कि मार्केट यहाँ से नीचे नहीं गिरेगी। तो यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर पॉइंट्स को देख देख के यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाते हैं। और जो ऑपरेटर नाम के जो ये शख्स होते हैं ना, ये इसी चीज पे बार वार करते हैं और यहाँ पर इन्हीं चीजों को बार बार हिट करते हैं और आपसे कहते हैं कि और, और, और स्टॉप लॉस लगाइए। आपका स्टॉप लॉस लगाने के लिए मार्केट में नहीं आए हैं, आप मार्केट में पैसा कमाने के लिए आए हैं। कुछ दिन पहले यहाँ पर अगर हम बात करें, मार्केट कंसिस्टेंसी के साथ गिर रही थी, हम आपको कह रहे थे होल्ड करिए, होल्ड करिए, होल्ड करिए। बार बार हमने यहाँ पर वीडियो बनाई थी और आपको केवल एक ही चीज बताई थी यहाँ पर स्टॉक की, आप मार्केट क्रैश हो रही है, आपको बेचना नहीं है, आपको खरीदना है या फिर आपको यहाँ पर बने रहना है मार्केट में। क्यों बताया गया था? क्योंकि हम स्टॉप लॉस नहीं लगाते, हमें पता है कि हमारी चीजें जो है हमने खरीदी है on the basis of some facts खरीदे हैं और वो आज नहीं तो कल ऊपर जाएँगे। तो स्टॉप लॉस लगा के आप अगर बार बार स्टॉप लॉस लगाओगे, आ, आपने 9500 पे स्टॉप लॉस लगाया, 95 वाला हिट हुआ, आप एग्जिट हो गए, फिर आपने दूसरा शेयर खरीदा, उसमें स्टॉप लॉस लगाया, फिर एग्जिट हो गए। तो STOCK MARKET में पैसा कमाने के लिए पैसे तो होने चाहिए, और अगर आप स्टॉप लॉस लगा के पैसे ही गंवाते रहेंगे तो कभी भी आप सक्सेस नहीं बन पाएँगे। तो स्टॉप लॉस लगाना यहाँ पर बंद करिए। स्टॉप लॉस ट्रेडर्स के लिए होता है, इन्वेस्टर्स के लिए बिल्कुल नहीं होता है। इस बात को हमेशा याद में रखिएगा। कोई आपको ये बात नहीं बताएगा और दूसरे लोग जो आपको ये माइंड में बताते हैं, याद रखिएगा वो आपको गलत गाइड कर रहे हैं। तो स्टॉप लॉस बिल्कुल नहीं लगाना। स्टॉप लॉस आपको उन स्टॉक्स में लगाना है, वहाँ पर लगाते हैं जहाँ पर ट्रेडिंग करते हैं, हम इन्वेस्टिंग करते हैं, हम स्विंग ट्रेड करते हैं, हमारे स्टॉक नीचे आएँगे ही, और जब भी हम स्टॉक खरीदते हैं नीचे आते ही है, तो वहां पर स्टॉप लॉस नहीं लगाना, हमें स्टॉप लॉस से बचना है। हमें अपने स्टॉक्स को ऐसे चूज करना है कि स्टॉप लॉस लगाने की जरूरत ना पड़े। तो नंबर वन पॉइंट्स, हमें कभी भी स्टॉप लॉस नहीं लगाना, तो एक चीज को हमेशा याद रखिएगा। <clears throat> दूसरा, दूसरा हम बात करते हैं फ्यूचर, इंट्राडे और ऑप्शंस। यहाँ पर तीन चीजें होती है। ये आ, मेरे एक सेबी के टीचर थे, उन्होंने मुझे बताया था कि अगर आपको सुसाइड करना है ना तो यहाँ पर इन चीजों को जाके अप्लाई करो, आप मार्केट में आओ और इंट्राडे करो, फ्यूचर करो, ऑप्शन करो, आप सुसाइड कर रहे हो ये समझ लीजिएगा, क्योंकि आप कर्जा लेके पैसे लगा रहे हो तो यहाँ पर सुसाइड करोगे, या फिर आप यहाँ पर अपना पैसा पूरा डुबा दोगे तो वो लोग सुसाइड करते हैं। तो मेन रीजन क्या होता है, पैसा गंवाना ही एक और चीज होती है जिसकी वजह से लोग डिप्रेशन में आ जाते हैं और सुसाइड कर लेते हैं। तो इसलिए इंट्राडे फ्यूचर और ऑप्शंस यहाँ से दूरी बना के रखो जितना भी हो सके। स्विंग ट्रेडिंग या फिर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स बनो, इन्वेस्टर बनो, ताकि यहाँ पर आपको पैसा बनता हुआ दिखाई दे। यहाँ पर ये तीनों चीजें आप यहाँ पर सीखने की भी कोशिश मत करो, यहाँ पर सीख, क्योंकि आप सीखोगे तो आप कोशिश करोगे कि यहाँ पर मैं करूं, अप्लाई करूं, तो ये तीनों चीजें बनाने वाली है ही नहीं, यहाँ पर चीजें बिगाड़ने वाली है। इधर भी यहाँ पर इनके स्टॉप लॉस अगर बात करें, देखिए यहाँ पर मार्केट गिरती हुई नजर आई थी, कोई भी एक शेयर हम उठाते हैं, ओके, एशियन ग्रेनिटो उठाते हैं, समझिए समझिए, और कोई दूसरा एक एफ एन ओ का कोई भी शेयर हम यहाँ पर चूज करते हैं और मार्केट अगर गिर जाती है, यहाँ पर निफ्टी निफ्टी मिड कैप ले लेते हैं, समझ लीजिए, तो यहाँ पर निफ्टी मिड कैप लिया, आपने एक पर्टिकुलर स्टॉक चुना होता, स्टॉप लॉस नहीं लगाया होता, ओके, तो क्या होता, तो ये होता कि आप यहाँ पर सिंपली आपका जो स्टॉक्स है नीचे आए, ओके, सौ रुपए का स्टॉक डेढ़ पर पचास रुपए पे आया, बट पचास रुपए के बाद धीरे धीरे वो चलना शुरू किया और भागना भाग भागेगा कल की डेट में। बट अगर बात करें जो इंट्राडे या फिर अगर बात करें फ्यूचर एंड ऑप्शंस वाले जो मार्केट में लॉन्ग करके बैठे हुए थे, वो वो यहाँ पर गिरते हुए नजर आए, गिरते हुए नजर आए और यहाँ पर उनका एक ही बारी में उन्हें नहीं पता और यहाँ पर लॉस होता हुआ नजर आया, अच्छा खासा यहाँ पर लॉस हुआ, सारा का सारा वेल्थ यहाँ पर उनकी जाती हुई दिखाई दी। तो इसलिए फ्यूचर ऑप्शंस और वो चीज करने, यहाँ पर तो पैसा तुरंत के तुरंत पूरा चला गया, बट आप अगर INVESTING करते हैं, चूज करते हैं यहाँ पर स्टॉक्स को, तो थोड़ा वेट कर सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं, उसके बाद शेयर ऊपर जाएंगे ही। तो इस चीज को याद रखिएगा, पैसा बर्बाद करना है तो सबसे पहले तो स्टॉप लॉस लगाइए, बर्बाद हो जाओगे। इसके अलावा फ्यूचर ऑप्शन और इंटरडे करिए, उसमें बर्बाद हो जाओगे। और तीसरी चीज यहाँ पर टीवी और न्यूज, ये चीजें देखकर, ओके, या फिर दूसरों के कहने पर कभी भी स्टॉक्स को नहीं बाई करते। कभी भी मैंने भी अगर कभी भी किसी को सुन के अगर बाइंग बाई किया है ना, तो हमेशा मैंने यहाँ पर लॉस ही खाया है। आ, आ, बोलना नहीं चाहता, बट यहाँ पर अगर बात करें, यहाँ पर लॉस होता ही है। दूसरों का जब भी सुनते हैं, मैंने कभी भी दूसरों की राय लेके अगर स्टॉक खरीदा है, मेरी आ, मैं जब से मैं यहाँ पर यहाँ पर इन्वेस्टिंग कर रहा हूँ तो मेरे को हमेशा लॉस ही हुआ है, मेरे शेयर लॉस में ही गए हैं। बट मैंने आ, जब भी अपने तरीके से यहाँ पर स्टॉक को चूज किया है ना, तो यहाँ पर मुझे प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दिया, थोड़ा सा प्रॉफिट हुआ है बट लॉस नहीं हुआ है। तो इस चीज को याद रखिए, कभी भी टीवी न्यूज दूसरों के आ, कहने पर कभी भी स्टॉक्स को नहीं चूज करते, अपनी स्टडी करते हैं, सीखते हैं। यहाँ पर सीखने का भी मौका मिलेगा ना आपको, सीखने का मौका मिलेगा। आपकी, आप खुद गलती करेंगे और फिर यहाँ पर आप आ, गलती करके लॉस कर लेंगे ना, तो आप कल की डेट में जब यहाँ पर भागेंगे, यहाँ पर दोबारा यहाँ पर शेयर को बाई करेंगे और वो शेयर भागेगा, तो कल की डेट में आपको पता चलेगा कि आपने गलती क्या करी थी और जिस वजह से वो शेयर गिरता हुआ नजर आया और क्या आपने क्या उसमें ही गलती से एक सीख ली और वो आज की डेट में शेयर भागता हुआ नजर आ रहा है। तो इसलिए दूसरों के कहने पर टीवी न्यूज, क्योंकि न्यूज में भी क्या आता है, न्यूज में ही आपको बता देते हैं ये स्टॉक्स में ये, इस तरीके से एनपीएज आ गए, तो एनपीए तो आ गए बट वो बताते नहीं है कि ये एनपीए एक साल पहले के है। अगर बात करें टीवी की, टीवी में भी आपको स्टॉक्स बताते हैं बट आपको पता चलता है कि वो स्टॉक्स लॉन्ग टर्म के लिए नहीं था, वो आज की डेट में कहीं था तो आज के दिन में दस परसेंट दे दिया बट कल की डेट में वो बीस परसेंट का लोअर सर्किट लगा के चला गया और आप यहाँ पर लॉस में बैठे हुए, तो आपको वो चीज़ समझ नहीं होगी, तो फिर दूसरों के कहने पर नहीं करते। और बीच में अभी टीवी का एक आया भी था, सीएनबीसी आवाज का एक एंकर थे, उनको उनको सेबी ने अच्छा खासा पनिश भी किया था और वहां से निकल भी गए थे। तो इस चीज को आपको थोड़ा समझना पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर ये चीजें करेंगे तो यहाँ पर आप अपने आप को बर्बाद कर रहे हैं। इसके अलावा सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात मार्केट में पैसा ना कमाना, और यहाँ पर डिसिप्लिन नहीं, नो डिसिप्लिन यहाँ लगा लीजिए। अगर आपके पास डिसिप्लिन नहीं है, आप सिद्धांत पे नहीं काम कर रहे हैं, आप एक प्रॉपर वे से काम नहीं कर रहे हैं मार्केट में, आप अपनी स्ट्रेटेजी जो बार बार चेंज कर रहे हैं, कल यहाँ पर किसी बेस पे और बाइंग कर रहे थे, परसों और किसी बेस पे बाइंग कर रहे थे, तो आप यहाँ पर डिसिप्लिन नहीं है। और यहाँ जब भी मार्केट में देखा गया है जो अपनी डिसिप्लिन से नहीं रहता ना, कल आ, कल को वो कल कर रहा है करेंसी में, परसों कर रहा है कमोडिटी में, कब, फिर कभी मेटल में कर रहा है, कभी ऑयल में जा रहा है, कभी करेंसी में जा रहा है, कभी यूएस डॉलर में जा रहा है, कभी यूरो में जा रहा है, इस तरीके से ट्रेडिंग करते हुए नजर आते हैं ना, वो लोग सबसे ज्यादा लॉस खाते हैं। तो नो डिसिप्लिन वही होता है जो कि क्या कहते हैं, समझ, डिसिप्लिन में आपको थोड़ा बहुत लॉस होगा बट आप समझोगे, बट अगर थोड़ा बहुत एक बार डिसिप्लिन में आ गए ना, आप एक ही स्ट्रेटेजी पे काम कर रहे हैं, आप यहाँ पर अगर हम देखें तो आप कि हम भाई मैं यहाँ पर थर्टी डी एम थर्टी के आर एस आई पे आएगा तभी मैं शेयर खरीदूंगा, मैं शेयर वही वही खरीदूंगा जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग होंगे, जिनके रिजल्ट अच्छे खासे होंगे, जिनकी परफॉर्मेंस अच्छी खासी होगी, मैं उसी स्टॉक्स को खरीदूंगा। जब इस तरीके से मार्केट में आपका व्यू रहेगा ना कि इसी बेस पे आप शेयर खरीदोगे तो यहाँ पर आप अच्छा खासा सक्सेस पे पाओगे। बट अगर आप सोचोगे नहीं यार ये स्टॉक्स आज भाग रहा है, मैं इस स्टॉक के पीछे भाग लूं, परसों ये स्टॉक भाग रहा है मैं उसके पीछे भाग लूं, तो आपका पैसा बिल्कुल नहीं बनेगा, याद रखिएगा। और यहाँ पर लॉस खाते हो। तो यहाँ पर चार स्टॉक्स, चार चीजें बताइए। स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस लगाना मतलब अपने पैसे की बर्बादी, फ्यूचर ऑप्शन इंटरडे करना पैसे की बर्बादी, टीवी न्यूज दूसरों के कहने पर शेयर लेना, यहाँ पर पैसे की बर्बादी, डिसिप्लिन ना होना, ओके नो डिसिप्लिन, यहाँ पर ये पैसों की बर्बादी। इसके अलावा अर्ली एग्जिट और नो एग्जिट। अर्ली एग्जिट और नो एग्जिट का मतलब क्या है? अर्ली एग्जिट का मतलब है कि अच्छे शेयरों में जल्दी निकल जाना, और नो एग्जिट मतलब बेकार शेयरों से निकलना ही नहीं। तो यहाँ पर देखिए हर एक के पोर्टफोलियो में कभी-कभी बाई चांस ऐसा होता है कि बेकार स्टॉक्स आ जाते हैं, तो वहां से हम एग्जिट नहीं करते, हम वहां पर इमोशनल हो जाते हैं कि हमने सुना था कि लॉन्ग टर्म के लॉन्ग टर्म रखेंगे। अगर आ, कोई शेयर आपका बेकार स्टॉक्स है जिसके फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं कर रहे, अचानक ही सडनली उसके फाइनेंशियल्स बेकार हो गए, तो वैसे स्टॉक्स में आपको निकल जाना चाहिए। जैसे कि अगर बात करें आइडिया, यहाँ पर वोडाफोन आइडिया, यहाँ पर फाइनेंशियल्स की बात करें, यहाँ पर देखिए शेयर गिरना चालू हुआ, यहाँ पर हजार सॉरी यहाँ पर और थोड़ा ले लेते हैं, थोड़ा नीचे ले आते हैं इसे, तो देखिए सौ हजार यहाँ पर से ये शेयर गिरना शुरू हुआ, एक मिनट, तो देखिए इस लेवल से यहाँ पर शेयर गिरना शुरू हुआ तो यहाँ पर आपको पता चल गई कि फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं कर रहे। तो फाइनेंशियल जब सपोर्ट नहीं कर रहे, जब यहाँ पर केसेस पे केसेस हुए जा रहे हैं, तो हमें यहाँ पर बाय ऑन डिप्स नहीं करनी है ऐसे शेयरों में। हमें यहाँ पर और एंट्री नहीं करनी कि चलो पचास परसेंट शेयर गिर गया और ले लिया, पचास परसेंट और शेयर गिर गया इस तरीके से ले लिया। तो ये चीज आपको बर्बाद करती है। यहाँ पर ऐसी चीज में जब यहाँ पर फाइनेंशियल सपोर्ट ना करे, कंपनी का फ्यूचर आपको दिख जाए, बार बार न्यूज में भी आ रहा है कि इसमें ये कंपनी इस तरीके से बर्बाद हो जाएगी, तो वहां से एग्जिट करे। ज्यादा थोड़ा बहुत लॉस होगा चलेगा। और जल्दी से एग्जिट करने का मतलब क्या है, अर्ली एग्जिट का मतलब क्या है, तो इस अर्ली एग्जिट का मतलब क्या है मैं आपको बता देता हूँ अपने स्टॉक्स। मैंने यहाँ पर बजाज फिनसर्व लिया था, मुझे मुझे पछतावा हो रहा है कि यहाँ पर मैंने बजाज फिनसर्व लगभग सेवन यहाँ पर के लेवल पर लिया था, सेवन हंड्रेड के आसपास, सेवन थाउजेंड के आसपास यहाँ पर शेयर लिया था और मैंने यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट हुआ, यहाँ पर नाइन नाइन हंड्रेड नाइन्टी के आसपास, नाइन थाउजेंड के आसपास ये शेयर गया, मैंने यहाँ पर बेच दिया। और आज की डेट में अगर देखते हैं तो यहाँ से भी यहाँ पर शेयर डबल होता हुआ नजर आया, सोलह हजार रुपए तक टच करते। तो अच्छे शेयरों में जल्दी से एग्जिट ना होना, लंबे टाइम तक टिके रहना, ये आपकी वेल्थ को क्रिएट करेगा। और बेकार शेयरों में जल्दी से आपका एग्जिट हो जाना, ओके सॉरी बेकार शेयरों को जल्दी से पकड़े रहना, वो चीज आपकी वेल्थ को uh, बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाएगा। तो ये भी आपको बर्बादी का बहुत बड़ा कारण है कि अच्छे शेयरों में निकल जाना और बेकार शेयरों को दिल से चिपकाए रखना, इमोशनल हो जाना, उसे अटैचमेंट ले लेना, तो ये वो सारी चीजें बेकार होती है। तो इस चीज को यहाँ पर समझने की जरूरत है। फिर मेन चीज लास्ट बट नॉट लीस्ट कि आपको ये चीज भी समझनी होगी कि आप ट्रेडर है या इन्वेस्टर है। देखिए जो भी नए लोग हैं, जो बिना सीखे आ रहे हैं, जो मार्केट की तेजी को देख के आए थे या फिर मार्केट अभी गिर रही है उसको देख के जा रहे हैं, तो उनके लिए कहना मेरा यही है कि आप सबसे पहले तो सीखिए। सीखने के लिए यहाँ पर हमारी चैनल है, हम, हम यहाँ पर डेली वाइज यहाँ पर वीडियो बनाते हैं और बताते हैं कि किस तरीके से आप स्टॉक्स को चुन सकते हैं। तो यहाँ पर एक इस चीज को समझने की जरूरत है कि और आपको बताते हैं कि ट्रेडिंग से पैसा नहीं बनता। अभी मैंने आपको ऑप्शन यहाँ पर बताया कि इंट्राडे फ्यूचर एंड ऑप्शन से पैसा नहीं बनता, इसमें लोग फंसते हुए नजर आते हैं। यहाँ पर आपको पैसा बनेगा केवल लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट से या स्विंग ट्रेडिंग से। तो यहाँ पर ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स से पहले आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आप ट्रेडर है या इन्वेस्टर्स है। तो आपको अगर ट्रेडर है तो आपको ये नहीं करना है कि यहाँ पर यहाँ पर फिर स्टॉप लॉस का काम आता है। बट यहाँ पर अगेन मैं बताना चाहता हूँ कि स्टॉप लॉस और फिर यहाँ पर स्टॉप लॉस भी आ गया, as well as future intraday और ऑप्शन भी आ गया। तो यहाँ पर दोनों चीजें यहाँ पर आती हुई दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर तो लॉस होना ही होना है। तो यहाँ पर ट्रेडर्स तो आपको बनना ही नहीं है, सिंपल बात की बात यहाँ पर बोल दिया सीधा। और यहाँ पर बात करें इन्वेस्टर्स की, तो आप इन्वेस्टर्स बनिए और इन्वेस्टर्स में ऐसे स्टॉक चुन, चुनिए जिनका विजन हो, जो आपको लगता हो कि 10 साल के अंदर अंदर ये स्टॉक्स एक अच्छी खासी तरीके से ऊपर भागता हुआ चले जाएगा। यहाँ पर दस साल का व्यू है, जैसे कि ईवी आने वाली है, आपको पता है कि दस साल बाद केवल मार्केट रोड पे आपको ईवी दिखेंगी, बाइक ईवी दिखेगी, गाड़ी आपको ईवी दिखेगी, कमर्शियल व्हीकल ईवी दिखेगा। तो ये एक विजन हो गया। तो वहाँ पर आप उस सेक्टर से रिलेटेड स्टॉक्स में, यहाँ पर पावर के स्टॉक्स में लगाइए, जो चार्जिंग स्टेशन लगाएँगे उनके स्टॉक्स में पैसा लगाइए, ताकि दस साल बाद जब वो शेयर सौ रुपए का यहाँ पर दस साल बाद हजार रुपए का हो तो आपको कितना यहाँ पर दस, दस पर दस गुना यहाँ पर शेयर होता हुआ नजर आए, बल्कि और भी तब भागता हुआ नजर आएगा और भागता हुआ नजर आएगा। तो ये चीज समझने की जरूरत है, उस प्रोस्पेक्टस से आपको सोचना पड़ेगा, उस प्रोस्पेक्टस से आपको होल्ड करना पड़ेगा। थोड़ा सा हो सकता है कि आपने सौ रुपए का शेयर लिया, वो पचास रुपए पे आ गया, आपको धक धक होने लग जाएगी, बट आपको पता है कि वो पचास रुपए का शेयर आज से दस साल बाद पचास हजार का भी हो सकता है, पांच हजार का भी हो सकता है। तो ऐसे शेयरों को फिर आपको दस साल तक होल्ड भी करना आना चाहिए। भूल जाओ बार बार मार्केट में अपने पोर्टफोलियो को चेक करना छोड़ो। सबसे पहली बात, आपने स्टॉक्स को ले लिया है तो आप अपने स्टॉक्स अच्छे खासे है या नहीं है उसकी बार बार स्टडी करो। स्टडी कैसे करते हैं हम बार बार वीडियो में बताते हैं, फाइनेंशियल्स कैसे चेक करते हैं, बिजनेस मॉडल कैसे, बिजनेस कैसे चेक करते हैं। इसके अलावा हम इन यहाँ पर किस तरीके से यहाँ पर चार्ट पैटर्न को भी पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं कि चार्ट अच्छा खासा है, कंपनी का नहीं है, ऊपर से नीचे से ऊपर जाने वाला है या ऊपर से नीचे जाने वाला है। इस तरीके से आप अपने स्टॉक्स को एनालाइज कर सकते हैं। तो इसलिए इन्वेस्टर्स बनना है। इसके अलावा स्टॉप लॉस बिल्कुल नहीं लगाना है, बेकार और फ्यूचर ऑप्शंस इंटरडे बिल्कुल नहीं करना है, टीवी न्यूज दूसरों के कहने पर शेयर नहीं लेने हैं, डिसिप्लिन हमेशा रखना है। और कोई भी अगर डिसिप्लिन नहीं रख रहा, कल इस स्ट्रेटेजी के बेस पे, परसों इस स्ट्रेटेजी के बेस पे, कल उस शेयर के पीछे भागना, परसों उस शेयर के पीछे भागना, मतलब आप अपनी वेल्थ को घटा देंगे, आप अपने आप को लॉस में करा लेंगे। इसके अलावा अच्छे शेयर में जल्दी से नहीं निकलना है और बेकार शेयर को दिल से लगाना नहीं है, निकल जाना है। ट्रेडर्स की बात कर, ट्रेडर्स हमें बनना नहीं है, हमें इन्वेस्टर बनना है। तो इन्वेस्टर्स में स्विंग ट्रेडिंग करनी है, जिसे इन्वेस्टिंग कहते हैं, जिसमें छह से छह महीने से एक साल का व्यू होता है। छोटे शॉर्ट टर्म के लिए रखते हैं, अब हमें लॉन्ग टर्म के लिए रहना है या इन्वेस्टर्स ही बनना है। तो ये छह चीजें हैं, इन चीजों को याद रखिएगा। ये चीजें अगर आप याद नहीं रखोगे तो अपने को, अपने इन्वेस्टिंग को ईजीली यहाँ पर गंवा सकते हैं, अपने पैसे को गंवा सकते हैं और आसान तरीके से यहाँ पर आप बर्बाद हो सकते हैं। जुआ और शराब क्या बर्बाद करेगी, यहाँ पर ये जो शेयर बाजार का जुआ है इंटरडे ऑप्शन फ्यूचर का, ये आपको बर्बाद कर देगा। तो यहाँ पर वीडियो को खत्म करते हैं। इन बातों को माइंड में रखिएगा, हमेशा याद रखिएगा, बार बार इस सुबह उठते साथ रात को सोने से पहले यहाँ पर ये गुट्टी की तरह पी जाइएगा, तो हमेशा आपको प्रॉफिट में रहेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि इस तरीके की वीडियो आपको डेली बेसिस में मिलती रहे। So thank you so much, God bless.